StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable।
Hello everyone, welcome to study IQ. So friends, आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाले हैं। gc leong की डिस्कशन आपको पता है चल रही है और आज, आज हमारा जो चैप्टर है वो है आपका the warm temperate western margin, और अगर मैं इन शॉर्ट बोलूं तो मेडिटेरेनियन टाइप ऑफ क्लाइमेट के बारे में हम बात करेंगे। अब आप देख रहे होंगे दो वर्ड वार्म भी और टेम्परेट भी। टेम्परेट एरिया वैसे तो कूल होता है, लेकिन यहाँ पे हम बात कर रहे हैं Warm Temperate की। तो what does it mean? Warm temperate का क्या मतलब होता है? Warm Temperate का मतलब होता है टेम्परेट एरिया जो कि कंपैरेटिवली क्या है, गर्म है। ठीक है, टेम्परेट एरिया जो कंपैरेटिवली क्या है आपका हॉट है, गर्म है, वो आपका टेम्परेट एरिया कहलाता है। तो Warm Temperate की अगर हम बात करते हैं तो ये एरिया क्या होगा, लिटिल वार्म होगा। अब सवाल आता है कि टेम्परेट में वार्म क्यों होता है, तो आप यहाँ पे थोड़ा ग्राफ देखिए, आपको पता लगेगा। ये मैप देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि ये बिल्कुल एरिया ऐसा जो ट्रॉपिक के साथ में है, मतलब ट्रॉपिकल एरिया के साथ में है, इसीलिए हम इसको Warm Temperate बोल रहे हैं। और अगर आप इन एरिया को कंपैरिजन करेंगे तो सबसे ज्यादा एरिया इस क्लाइमेट का यहाँ पे देखने को मिलता है, इसलिए इसको मेडिटेरेनियन टाइप ऑफ क्लाइमेट भी बोलता जाता है या बोलना चाहिए भी स्पेसिफिकली। ठीक है, अब देखिए ये जो रीजन है इसकी प्रॉपर्टीज काफी स्ट्रेंज होती हैं। किस तरीके से स्ट्रेंज होती हैं, वो कंडीशन ये है कि ये जो एरिया है that is greatest extent आपका मेडिटेरेनियन में देखने को मिलेगा, उस एरिया में आपके विंटर में रेनफॉल देखने को मिलेगा, बट समर जो है यहाँ पे वो ड्राई होती है। अब आप सोच रहे होंगे सर इंडिया में तो समर जो है वो वेट होती है, विंटर ड्राई होती है। जी हाँ, लेकिन यहाँ पे विंड्स का डिफरेंस होने की वजह से ऐसी कंडीशन प्रिवेल करती है। जरा समझते हैं कि ऐसा क्यों हुआ। देखो आपका समर टाइम का अजम्पशन हम लेते हैं। समर में क्या होगा, समर में होगा आपका कि जो आईटीसीजेड है आपका वो शिफ्ट होगा नॉर्थ की तरफ, ठीक है, नॉर्दर्न पोल की तरफ वो शिफ्ट होगा। जब आईटीसीजेड आपका नॉर्दर्न पोल की तरफ शिफ्ट होता है तो आपको पता होना चाहिए जो आपका ये जो बेल्ट है ये ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाएगी, और जब आपका टेम्परेट एरिया ऊपर की तरफ शिफ्ट होगा तो उस टाइम पे यहाँ पे जो कंडीशंस होंगी वो कैसी होंगी, ऑफशोर विंड्स होंगी, मतलब वहां पे वो मानसून नहीं लेके आएंगी, मॉइस्चर नहीं लेके आएंगी। दूसरा, जब विंड वार्म होती है तो उसकी मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी ज्यादा होती है। अगर थोड़ा बहुत मॉइस्चर ऐड हो, हुआ भी तो उसकी होल्डिंग कैपेसिटी ज्यादा होने की वजह से रेनफॉल वहां पे नहीं हो पाएगा। उसके अपोजिट अगर यहाँ पे मैं बात करूं विंटर की, तो विंटर में आपका जो आईटीसीजेड है वो नीचे जाएगा, उसके साथ साथ में आपका यहाँ पे वेस्टर्लीज विंड का डोमिनेंस होगा। वेस्टर्लीज विंड यहाँ पे ऑनशोर विंड की तरह काम करेंगी, और क्योंकि ये एरिया कूल है इसलिए यहाँ पे क्या होगा, रेनफॉल आपका विंटर में देखने को मिल जाएगा। That's why this region is quite prominent. Winter में यहाँ पे क्या होता है, आपका रेनफॉल देखने को मिल जाता है। Simple to understand. अब अगर आपका रेनफॉल विंटर में होगा तो डेफिनेटली इसको ही हम specifically Mediterranean type of climate भी बोलते हैं। समटाइम कैलिफोर्नियन या फिर सेंट्रल चिली, आपके वेस्टर्न कैप, साउथ अफ्रीका के अंदर ये भी देखने को मिल जाता है।
तो क्लाइमेट की स्पेसिफिकली अगर मैं बात करता हूं तो यहाँ पे वार्म समर होंगी जो कि ड्राई होती है, ठीक है, विद ऑफशोर ट्रेड विंड्स। तो ऑफशोर ट्रेड विंड्स यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। अब आप ये देखो कि यहाँ पे जो समर मंथ है वो काफी लंबा होता है, समर ड्यूरेशन जो है वो लंबा होता है, ऐसा नहीं कि कोई शॉर्ट समर है, समर ड्यूरेशन लंबा होता है, इसीलिए हम यूज कर रहे थे Warm Temperate. और अगर समर लंबा होगा तो ऑटोमेटिकली रेनफॉल तो हो नहीं रहा, इसलिए यहाँ पे क्या होता है, प्रिवेलिंग ड्रॉट कंडीशंस जो है आपकी वो एस्टेब्लिश हो जाती हैं। तो summer right at this place having high temperature, high temperature की वजह से क्या हो जाता है, आपका ड्राइनेस देखने को मिलती है। तो स्पेसिफिकली ये पे इस पे लोकेशन जो आती है वो आपके सन की आती है। सन का जो अपरेंट मोमेंट है वो ट्रॉपिक्स की तरफ होगा, पोल्स की तरफ होगा, तो ऑटोमेटिकली आपके जो ट्रॉपिकल एरियाज की जो बेल्ट है वो ऊपर की तरफ शिफ्ट होंगी, मतलब सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट है वो ऊपर की तरफ शिफ्ट होगी। अब देखो कल भी हमने बात की थी सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट की। हाई प्रेशर बेल्ट वो होती है जहां पे सिंकिंग एयर होती है। अब सिंकिंग एयर अगर होगी तो डेफिनेटली वहां पे क्या देखने को मिलेगा, स्टेबिलिटी। ये भी एक रीजन है जिसकी वजह से यहाँ पे समर में रेनफॉल नहीं होता, तो आपकी बेल्ट ऑफ वेस्टर्लीज जो है वो सन के साथ में शिफ्ट होगी पॉलवर्ड, और आपका विंड जो है वो ऑफशोर हो जाती है, ड्राई विंड्स देखने को मिलती हैं। एंड दैट्स वाई यहाँ पे कोई भी प्रोमिनेंस जो है आपका विंड्स का या रेनफॉल का समर में देखने को नहीं मिलता। बट उसके अपोजिट अगर मैं बात करूं विंटर की, तो विंटर क्लाइमेट इसके लिए काफी फेवरेबल होता है। तो समर तो हो गया आपका ऑफशोर विंड वार्म, लेकिन विंटर जो है वो रेनफॉल लेके आता है। कारण क्योंकि विंटर के टाइम पे अगर आप मैप पे देखेंगे तो आपको पता लगेगा आपका आईटीसीजेड नीचे आएगा, नीचे आने के बाद यहाँ पे वेस्टर्लीज का इन्फ्लुएंस होगा, और वेस्टर्लीज तो ऑनशोर विंड है। वेस्टर्लीज क्या है यहाँ पे, ऑनशोर विंड है। अब वेस्टर्लीज अगर ऑनशोर विंड है तो डेफिनेटली वो क्या लेके आएंगे, अटलांटिक से मॉइस्चर लेके आएंगे, और इस एरिया के अंदर अबंडेंट रेनफॉल विंटर के अंदर देखने को मिल जाता है। That's why winter are wet and summer are dry in this particular area. अब सवाल आता है कि जो विंटर है वो तो आईटीसीजेड के सदर्न मूवमेंट की वजह से ऑनशोर विंड हुई और रेनफॉल हो गई, बट अपार्ट फ्रॉम दिस और क्या क्लाइमेटिक कंडीशन यहाँ पे देखने को मिलती है। देखो यहाँ पे क्योंकि हमने देखा कि आपकी जो हॉट और ड्राई समर है और जो वेट और माइल्ड विंटर है, ये आपकी जो पर्टिकुलर एरिया है उसको काफी शाइनी बनाती है, प्लस में ये प्लेजेंट वेदर होता है, इसलिए टूरिज्म के लिए ये एरिया काफी ज्यादा पॉपुलर है। रेनफॉल की अगर मैं बात करूं तो आपको पता है कि आईटीसीजेड जो शिफ्ट होता है वो आपके इक्विनॉक्स के टाइम पे सदन में जाना शुरू होता है, मतलब लगभग सितंबर में, तो उसी टाइम पे यहाँ पर रेनफॉल आना शुरू होता है और मैक्सिमम जो है आपके अक्टूबर के टाइम पे रेनफॉल काफी हैवी देखने को मिल जाता है। अब प्रोमिनेंस यहाँ पे लोकल विंड्स का भी होता है, ऐसा इसीलिए है क्योंकि लोकल विंड्स में आपको याद होगा आपने लैंड ब्रिज और सी ब्रिज के बारे में पढ़ा था। अब यहाँ पे तो क्लाइमेटिक कंडीशन बहुत कॉन्ट्राडिक्टरी है, कहीं पे लैंड मास है, कहीं पे वाटर बॉडी है, तो मतलब ये हुआ कि हाई प्रेशर और लो प्रेशर लोकली जो है वो एस्टेब्लिश हो जाएंगे। जब high pressure low pressure establish होते हैं तो डेफिनेटली इन दैट केस आपका मूवमेंट जो है वो मेडिटेरेनियन में लोकल विंड्स का देखने को मिल जाता है। अब अगर लोकल विंड मिल जाती है तो उसमें दो पॉपुलर विंड होती हैं, एक होता है सिरोको विंड जो कि आपकी हॉट, ड्राई और आपकी डस्टी विंड होती है। देखिए सिरोको विंड जो आती है वो आपके सहारा डेजर्ट वाले एरिया से आती है। अब डस्ट तो लेके आएंगी ही। दूसरा, जब ये सिरोको विंड आती है तो यहाँ पे रेड सैंड है। रेड सैंड होने की वजह से जब ये सिरोको विंड यहाँ पहुंचती है, मेडिटेरेनियन से आपका मॉइस्चर उठाती हैं और यहाँ पे रेनफॉल करती हैं, तो वो रेन जो है उसका कलर भी रेड होता है और रेड कलर होने की वजह से उसको क्या बोलते हैं हम, ब्लड रेन के नाम से जानते हैं। दूसरी जो विंड है वो है आपकी मिस्ट्रल विंड, जो कि कोल्ड होती है और आपकी मॉइस्चर वो भी रिटेन करती है, तो मतलब बट वो आपकी कोल्ड नेचर की होती है। तो दो लोकल विंड जो है यहाँ पे देखने को मिल जाती है। अब देखो नेचुरल वेजिटेशन की अगर हम बात करें तो आपको पता ही लग गया कि यहाँ पे समर जो है वो तो ड्राई होती है। अब समर ड्राई है उसका मतलब क्या होगा, आपकी सनलाइट तो काफी अच्छी है बट इवेपोरेशन ज्यादा है, राइट, यही होगा। जब सनलाइट ज्यादा है तो इवेपोरेशन भी ज्यादा होगा। और दूसरा, समर के अंदर रेनफॉल हो नहीं रहा है, तो आप ये बोल सकते हो कि कुछ कुछ एरियाज ऐसे होंगे जहां पे आपकी जो कंडीशंस होंगी वो डेजर्टिक टाइप कंडीशंस हो सकती हैं। और डेजर्टिक टाइप कंडीशन के अंदर जो वेजिटेशन होता है उसको आपकी जेरोफाइटिक कंडीशंस को अडॉप्ट करना पड़ता है, उसका कैरेक्टर जो है वो जेरोफाइटिक टाइप ऑफ कैरेक्टर हो जाता है। मतलब जो उसका बिहेवियर है वो होगा जेरोफाइटिक। अब जेरोफाइटिक बिहेवियर होगा, उसका सिंपल सा मतलब ये होगा कि एट दिस पर्टिकुलर प्लेस मुझे एक चीज नजर आएगी और वो ये होगी कि आपकी जो रूट्स हैं यहाँ पे, जो आपका प्लांट होंगे, स्पीसीज होंगे, उनकी रूट्स काफी डेप्थ, डीप, डीप में होती है, काफी डेप्थ होती है, ताकि वो क्या कर सकें, मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर सकें। दूसरा, इसके अलावा अगर मैं स्पेसिफिकली बात करूं छोटे-छोटे एरियाज के, क्योंकि वेजिटेशन यहाँ पे वेरी भी करता है, तो एक एरिया आता है आपका जो होता है मेडिटेरेनियन एवरग्रीन फॉरेस्ट का। मेडिटेरेनियन एवरग्रीन फॉरेस्ट का जो मेडिटेरेनियन एवरग्रीन फॉरेस्ट है वो ओपन वुडलैंड होते हैं, एवरग्रीन टाइप होते हैं, कोस्टल एरियाज के अंदर देखने को मिल जाते हैं। मेनली यहाँ पे यूकेलिप्टस टाइप के फॉरेस्ट जो है वो देखने को मिलेंगे। अब एक चीज और समझना है यहाँ पे, देखो आप अगर इंडिया के अंदर वेजिटेशन पे फोकस करोगे तो आपको पता लगेगा कि सर खरीफ क्रॉप जो है उनकी ग्रोथ तो काफी फास्ट होती है, लेकिन जो रबी क्रॉप्स हैं उनकी ग्रोथ कंपैरेटिवली स्लो होती है। ऐसा कारण क्या है इस चीज का, क्या आप मुझे बता सकते हो कि इसका पर्टिकुलर रीजन क्या है? जी हाँ, इसको किसी भी तरीके से रिलेट कर सकते हो आप। इवन अपने घर में कोई अगर बच्चा है तो उससे भी कोरिलेट कर सकते हो। उस बच्चे ने चलना, वो करना, बोलना जब सीखा जब गर्मी आई। सर्दी के अंदर वो बच्चे की ग्रोथ जो है वो कहीं ना कहीं स्लो होती है। मतलब ये हुआ वेजिटेशन के साथ भी कुछ ऐसा ही है कि वेजिटेशन का परफेक्ट टाइम जो ग्रोथ का होता है वो होता है समर टाइम। विंटर टाइम में जो ग्रोथ है वो काफी स्लो होती है। अब समर टाइम अगर परफेक्ट टाइम है ग्रोथ का, तो मुझे एक चीज नजर आती है, समर में तो यहाँ रेनफॉल ही नहीं हो रही, समर तो इस सीजन के अंदर ड्राई देखने को मिल रहा है, और अगर समर ड्राई है तो फिर ग्रोथ को हम फास्ट करेंगे कैसे, बहुत स्लो होगा।
विंटर है वो वेट है, लेकिन विंटर में ग्रोथ वैसे नहीं होता। तो प्रॉपरली मैं ये कह सकता हूं इस पर्टिकुलर रीजन के अंदर आपका शेड जो है वो एब्सेंट, एब्सेंट रहेगा, जो आपकी ग्रोथ है वो काफी स्लो रहेगी, और ग्रोथ स्लो होने का सबसे बड़ा कारण होता है विंटर में रेनफॉल होना और समर का ड्राई होना। अगर यहां पे समर में भी रेनफॉल होता ना तो फिर यहां पे ग्रोथ जो है वो बहुत ही लग्जरियंट होने वाली थी। उसका कारण सिंपल था कि समर में ग्रोथ होती, रेनफॉल हो रहा है, विंटर में अगर स्लो होती तो भी आपका रेनफॉल हो रहा है। That is going to be really amazing for a vegetation. इसके अलावा क्या चाहिए होता है यार वेजिटेशन को? At every time they have the rainfall, तो उनके लिए तो मजे हो जाते हैं, but that is not happening right here. There is a total opposite case. दूसरा वेजिटेशन यहाँ पे देखने को मिलता है एवरग्रीन कॉनिफरस ट्रीज। देखो जैसे इंडिया के अंदर जब हम बात करते हैं तो हमें पता लगता है कि इंडिया के अंदर माउंटेनियस एरिया है, प्लेन एरिया है, वेस्टर्न घाट्स हैं, ईस्टर्न घाट हैं, कोस्टल एरियाज हैं, बट माउंटेन भी है। इसलिए जो इंडिया का वेजिटेशन है वो माउंटेन के हिसाब से चेंज होता चला जाता है। हम पढ़ते हैं कि mountain broad leaved, mountain middle forest, mountain pine type forest. मतलब ये हुआ कि एल्टीट्यूड बढ़ने से टेम्परेचर के अंदर वेरिएशन आते हैं, और जब टेम्परेचर वेरी करता है तो ऑटोमेटिकली उस केस में हमें देखने को मिलेगा कि आपकी वेजिटेशन जो है वो डेफिनेटली वेरी करेगी। तो राइट एट दिस प्लेस, क्योंकि ये टेम्परेट एरिया तो है ही, तो ऑलरेडी यहाँ पे टेम्परेचर कम है, बस उसके बाद में अगर हल्का सा भी एल्टीट्यूड चेंज हो गया तो यहाँ पे पाइन टाइप या फर टाइप या सेडार ट्रीज जो है वो देखने को मिल जाएंगे, सेडार्स देखने को मिलेंगे। मतलब ये हुआ कि इस एरिया में जो आपके कॉनिफरस फॉरेस्ट स्टार्ट हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे स्नोफॉल होगा, टेम्परेचर काफी लो होता है, ठीक है। और जो कॉनिफरस फॉरेस्ट होते हैं ना, इनकी लीव्स काफी हार्ड होती है, मतलब ये इजीली डिग्रेडेबल नहीं होते। अगर हम बात करेंगे इनके बायोडिग्रेडेशन की तो वो इजीली नहीं होता, इजीली नहीं होता तो definitely these are hard waxy leaves देखने को मिलेंगे। अब हार्ड और वैक्सी लीव्स होंगे तो ये इनको इवेपोरेशन से बचाते हैं, क्योंकि समर आएगा तो फिर वो ड्राई होगा, ड्राई होगा तो इवेपोरेशन होगा। अगर ये आपके लीव्स सॉफ्ट होते तो फिर इवेपोरेशन होता, और इवेपोरेशन अगर होता तो डेफिनेटली ट्रीज को अपनी लीव्स शेड करने पड़ते। बट क्योंकि एवरग्रीन ट्री है तो ये अपनी लीव्स को शेड तो नहीं करते, that's why they are hard and waxy, ताकि इवेपोरेशन जो है वो मिनिमाइज हो सके और इनके अंदर डेवलपमेंट जो है वो एवरग्रीन टाइप की देखने को मिल सके। तीसरा हमारे पास होता है मेडिटेरेनियन बुशेस एंड श्रब्स। देखो ये तो होना ही है, बुशेस और श्रब्स का मतलब होता है कि ऐसे प्लांट, ऐसे वेजिटेशन, ऐसे ट्रीज जिनकी हाइट जो है वो बहुत कम होती है, ड्वार्फ है, ठीक है, जिनकी हाइट जो है वो बहुत कम है, वो ड्वार्फ ट्री की तरह बिहेव करते हैं। तो क्योंकि समर जो है, जैसे मैंने पहले बताया कि समर जो है यहाँ पे ड्राई है, तो समर अगर ड्राई है तो डेफिनेटली यहाँ पे क्या होगा, विंटर्स के अंदर रेनफॉल हो रहा है, right. Winters are having rainfall. Rainfall जरूरी तो है लेकिन टेम्परेचर का होना भी जरूरी है ग्रोथ के लिए, बट अनफॉर्चुनेटली आपका टेम्परेचर तो मिल नहीं पा रहा जब आपकी रेनफॉल हुई है। दैट्स वाई आपका समर ड्राई के अंदर ये बुशेज या श्रब्स जो हैं वो डेवलप होते हैं। अब अगर वो डेवलप होंगे तो अब क्या होगा, ये जो आपकी लैंड है ये बहुत ज्यादा डिग्रेड हो चुकी है। उसके दो कारण हैं, या तो एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर के लिए इस लैंड को क्या किया जा रहा है, बेसिकली एग्रीकल्चर लैंड के अंदर कन्वर्ट किया जा रहा है इंस्टेड ऑफ फॉरेस्ट। दूसरा, ओवर ग्रेजिंग भी यहाँ पे एक कारण बनता है। ओवर ग्रेजिंग की वजह से भी यहाँ पे क्या होगा, प्रोमिनेंस देखने को मिलता है कि आपकी जो लैंड मास है वो खत्म होता जा रहा है। अब देखो दोनों ही रीजन से यहाँ पे सॉइल इरोजन की भी प्रॉब्लम आ जाती है। आपको पता है किसी एरिया के अंदर अगर वेजिटेशन नहीं होगा तो डेफिनेटली वहां पे इरोजन की प्रॉब्लम बढ़ जाएगी। इरोजन की प्रॉब्लम का बढ़ना मतलब ये हुआ कि वहां पे सॉइल जो है वो फर्टाइल नहीं रहती, इसलिए एग्रीकल्चर जो है बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट इस केस में देखने को नहीं मिलेगा। एंड इवन आपकी विंटर्स जो है उसी के टाइम पे आपका क्या हो रहा है, रेनफॉल हो रहा है, तो समर में जो ग्रोथ अच्छी होती है वो ग्रोथ पॉसिबल यहाँ पे नहीं हो पाएगी। एक और लैंड भी है यहाँ पे जिसको ग्रासेस बोलते हैं। तो ग्रासलैंड की अगर मैं बात करूं तो देखो टू बी फ्रैंक अगर डायरेक्टली मैं बोलूं तो ये जो रीजन है, ये जो क्लाइमेट है, वो ग्रासेस को कोई खास सपोर्ट नहीं करता। It doesn't support the grasses. यहां पे ग्रासेस का जो डोमिनेंस है वो एक अच्छे लेवल पे देखने को नहीं मिलता है। उसका कारण क्या है? उसका कारण है यहाँ का क्लाइमेट। जो मेडिटेरेनियन टाइप ऑफ क्लाइमेट है वही आपका इस ग्रासेस को सूट नहीं करता है। मेन कारण क्या है इसमें, देखो ग्रासेस की ग्रोथ भी कब होती है, वही आपकी समर में। जैसे इंडिया के अंदर भी हम देखते हैं ना, तो अगर आप ऐसे रीजन से, नॉर्दर्न प्लेन से अगर आप बिलोंग करते हो तो आपको पता भी होगा एनिमल्स को ग्रासेस हमारे यहाँ पे तब मिलती हैं जब खरीफ क्रॉप का टाइम होता है, जब आपका रेनफॉल समर टाइम पे अच्छा चल रहा होता है, तो ग्रासेस की ग्रोथ भी अच्छी होती है। पर यहाँ पे समर तो ड्राई है, तो मतलब आपका सनलाइट तो देखने को मिल ही रही है, बट समर क्या है आपकी, वो ड्राई। सनलाइट ज्यादा है, समर आपकी ड्राई है, तो ऑब्वियस सी बात है ग्रासेस की डेवलपमेंट का कोई मेथड यहाँ पे बनता नहीं है। अब ग्रासेस नहीं होंगे तो क्या आप मुझे बता सकते हो, क्या हम बोल सकते हैं कैटल रियरिंग होगा? Not at all. Cattle rearing के लिए उनके पास में रॉ मटेरियल का होना जरूरी है। अब जब रॉ मटेरियल ही नहीं है तो फिर कैटल रियरिंग का कोई खास रोल नहीं बनता। Cattle rearing is not important activity at this place. और वही चीज जैसे शॉप्स जो है वो ओवर ग्रेजिंग की वजह से हटाए जा रहे थे, वैसे यहाँ पे ग्रासेस जो है वो नेचुरली ही होती नहीं है। They are, this climate is unfit for grasses. और अगर ये क्लाइमेट अनफिट है ग्रासेस के लिए तो डेफिनेटली उस केस में क्या होगा, soil erosion is prominent at this place. ठीक है, सॉइल इरोजन क्या होगा इस प्लेस के ऊपर प्रोमिनेंट होगा। सॉइल इरोजन जो है काफी ज्यादा होता है इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर, ये चीज आपको देखने को मिल जाती है। So that is quite simple to understand. Next important thing, अब हमें ये जानना जरूरी है कि सर यहाँ पे लोग किस टाइप की इकोनॉमिकल एक्टिविटी करते हैं, कुछ तो काम करते होंगे, और अगर हाँ तो किस टाइप का काम यहाँ पे लोग करते हैं। देखो सबसे पहले तो इकोनॉमिक एक्टिविटी की अगर मैं बात करता हूँ तो आपको पता होगा यहाँ पे बहुत सारी सिविलाइजेशंस जो हैं उनका एंड हुआ है, दैट इज अ क्रेडल, और आपकी डेवलप भी हुई है, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि एंड तो फिर भी वर्ल्ड के अलग-अलग एरियाज में हुआ, क्योंकि ब्रिटिश एम्पायर जो वो स्प्रेड करता चला गया, लेकिन डेवलपमेंट वो काफ़ी ज़्यादा सिविलाइजेशन का हुआ, चाहे वो फ्रेंच सिविलाइजेशन है, चाहे वो ब्रिटिश सिविलाइजेशन है, चाहे वो अदर सिविलाइजेशन जर्मन है, इन सब का डेवलपमेंट हुआ। तो मतलब दिस इज ऑर्चर्ड फार्मिंग जो है यहाँ पे पॉपुलर है, लेकिन this land is known as cradle of the world's civilization. अंग्रेज जब यहाँ पे आए थे ना तो उनका एक डायलॉग था व्हाइट मैन्स बर्डन, मतलब हमें आपको सिविलाइज करवाना है और ये हमारे ऊपर बर्डन है, मतलब बाय एनी मीन हम ये रिस्पॉन्सिबिलिटी पे तो कर रहे हैं, लेकिन ये एक बर्डन की तरह हम पे कर रहे हैं, कोई हमारी ड्यूटी नहीं है आपको सिविलाइज करना। और इसीलिए वो ये मानते हैं कि सिविलाइजेशंस की डेवलपमेंट वहाँ से स्टार्ट हुई है और वहीं से सिविलाइजेशन आपकी स्प्रेड होना शुरू हुई। हालाँकि वो इंडस वैली सिविलाइजेशन का इतिहास नहीं पढ़ते, जो कि सबसे पुराना है, सबसे oldest civilization, one of the oldest civilization के अंदर देखने को मिल जाता है। एट दिस प्लेस हमें ये देखने को मिलता है कि इस एरिया में जो आपका सिविलाइजेशन ऑफ द वर्ल्ड का बेसिकली क्रेडल रहा है, वहाँ पे आपके ऑर्चर्ड फार्मिंग जो है वो देखने को मिलती है। मतलब यहाँ पे बाग लगाए जाते हैं सिट्रस फ्रूट्स के। सिट्रस मतलब ऐसे फ्रूट्स जो खट्टा जो होता है, ऑरेंज हो गया, ग्रेप्स हो गए, लेमन हो गए, ये टाइप के फ्रूट्स जो हैं वो यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। अब ये फ्रूट्स देखने को मिलेंगे तो आई कैन से कि एक जैसे सनकिस्ट जो आपके ऑरेंज होते हैं वो काफ़ी पॉपुलर होते हैं, इनका एक्सपोर्ट भी किया जाता है, इंपोर्टेड ऑरेंज के नाम से आप इनको परचेज करते हो। ऑलिव ट्रीज यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो मतलब ऑर्चर्ड फार्मिंग जो है वो ज़्यादा पॉपुलर है, नॉट लाइक इंडिया की जिसके अंदर की खरीफ और रबी क्रॉप्स का हम ग्रोथ करते हैं, वो यहाँ पे नहीं है। अब इनसे देखा आप एक इंपैक्ट देखोगे वो थोड़ी देर में मैं बताऊँगा। तो क्रॉप्स की अगर कल्टीवेशन की बात करें तो यहाँ पे पता लगता है सीरियल क्रॉप्स जो हैं वो ग्रो की जाती हैं। कब की जाती हैं? देखो भाई समर और विंटर दो ही टाइम है इनके पास में, लेकिन विंटर ठीक है रेनफॉल होता है तो बट विंटर के अंदर वीट वगैरह ग्रोथ करते हैं और हार्ड वीट होते हैं, हार्ड विंटर वीट होते हैं। लेकिन समर टाइम पे यहाँ पे क्या होता है, अगर इरिगेशन फैसिलिटीज अवेलेबल है तो फिर आपकी paddy cultivation, cereal crops, rice cultivation, California के अंदर राइस कल्टीवेशन होता है, तो west mid latitude western margin तो ये भी है कैलिफोर्निया, तो यहाँ पे प्रोमिनेंट राइस कल्टीवेशन होता है कैलिफोर्निया के अंदर। दूसरा ये भी देखने को मिलेगा कि समर में इन एरियाज के अंदर आइस मेल्ट होना शुरू होती है, तो वो जो वाटर है उसको डैम बना के या बाय एनी मीन हम डाइवर्ट करते हैं इरिगेशन के लिए, और तब हम एग्रीकल्चर करना इस एरिया में शुरू करते हैं। ट्रांसह्यूमन्स देखने को मिलते हैं, मतलब माइग्रेट करते हैं वो अपने शिप के साथ में या फिर एनिमल्स के साथ में एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे माइग्रेट करते हैं। तो that is also one of the issue जो यहाँ पे नजर आता है आपका। तो ये क्रॉप कल्टीवेटर यहाँ पे होते हैं। अब देखो ये जो एरिया है ये वाइन प्रोडक्शन के लिए बहुत पॉपुलर है। अगर आप इस एरिया के लोगों की फोटो को भी सर्च करेंगे ना गूगल पे, तो मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा ही आता है कि उनके हाथ में वाइन की बोतल होती ही है। उसका कारण ये है कि यहाँ पे वाइन का जो प्रोडक्शन है वो बहुत ज्यादा होता है। वाइन कैसे बनती है? वाइन बनती है ग्रेप्स से। तो मतलब विटीकल्चर जो आपका, अ, ग्रेप्स की फार्मिंग है वो काफी ज्यादा है यहाँ पे। इवन यहाँ पे जो ग्रेप्स होते हैं उसका 85% ग्रेप्स जो है वो वाइन प्रोडक्शन के अंदर ही जाते हैं। Annually 46 million ton of grapes जो हैं वो आपकी वाइन के अंदर जाते हैं। तो वाइन जो है यहाँ पे प्रोडक्शन वो काफी पॉपुलर है। यहाँ पे जो ग्रेप्स हैं उनको एक्सपोर्ट नहीं किया जाता। इवन काफी सारे ऐसे भी फ्रूट्स हम, ड्राई फ्रूट्स हम कंज्यूम करते हैं जिनमें ड्राई ग्रेप्स भी होते हैं। तो होता क्या है कि जो ग्रेप्स खराब होते हैं क्वालिटी में वो उनको ड्राई आउट करके फिर एक्सपोर्ट करना शुरू करते हैं। फ्रेश ग्रेप्स को ये एक्सपोर्ट नहीं करते हैं। आप देख ही पा रहे हो 85% तो वाइन के प्रोडक्शन में ही चला जाता है। कुछ ये ड्राई करके आपका ड्राई फ्रूट्स की फॉर्म में एक्सपोर्ट करते हैं। तो फ्रेश फ्रूट्स का एक्सपोर्ट यहाँ पे लगभग ना के ही बराबर होता है। ठीक है, so this is basically the Mediterranean type of climate या फिर warm temperate western margin of climate, जिसके अंदर दो चीजें आप हमेशा याद रखेंगे। वन इज कि समर ड्राई और हॉट होती हैं, विंटर कूल और वेट होती है। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज, यहाँ पे ग्रेप्स कल्टीवेशन जो है ज़्यादा होता है और वाइन का प्रोडक्शन भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। This is basically the situation in this climate. अब एक इंफॉर्मेशन मैं आपको शेयर करना चाहूंगा। इंफॉर्मेशन ये है कि थर्टीएथ नवंबर से आपका study IQ live foundation batch जो है वो स्टार्ट हो रहा है। study iq का LIVE Foundation Batch आप सुपर लर्निंग डेज सेल के अंदर आप डेफिनेटली एडमिशन ले सकते हैं और एडमिशन लेते हुए आप कपिल लाइव का कोड यूज करेंगे तो आपको 17499 के अंदर ये एडमिशन मिल जाएगा। This is offer, this offer is only available for this date particularly, क्योंकि आपका बैच जो है वो सिर्फ आज आज एडमिशन जो है अवेलेबल है, मतलब आज आपका बैच जो है बेसिकली एग्जीक्यूट हुआ है, स्टार्ट हुआ है, तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे ये कोड यूज करके आप एडमिशन ले सकते हो, अपनी तैयारी को फॉर्मलाइज कर सकते हो। अगर आपको एनसीईआरटी को स्टडी करना है वो भी एक मिनिमल प्राइस पे, तो फिफ्थ दिसंबर से आपका एनसीईआरटी बैच स्टार्ट हो रहा है। 100 डेज के क्लासेस होंगे, फोर्टीन डबल नाइन के अंदर आपका बैच देखने को मिलेगा after using the discount code of Kapil live.
चैनल से अपडेट पाने के लिए कपिल भारद्वाज ऑफिशियल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं और अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो Kapil dot Bhardwaj twenty twenty two मेरा इंस्टा हैंडल है, वहां पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। चलिए फिर नेक्स्ट क्लास में फिर से मिलते हैं। Thank you very much, all the best.
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।